हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के channel the way of growth में। दोस्तों आज आज मैंने बैंक निफ्टी में ट्रेड लिया था जिसमें मैंने सैंतालीस हज़ार चार सौ की कॉल और सैंतालीस हज़ार सात सौ की पुट, लगभग 300 पॉइंट के डिफरेंस पे मैंने इस एंगल को सेल किया था और इसमें हमने फाइनली 41,000 के आसपास प्रॉफिट बुक किया है। आज आज का जो हमारा प्रॉफिट है हमने बहुत ही जल्दी बुक कर लिया था, लगभग 11 बजे के आसपास, और उसके बाद में मार्केट में कई सारे उथल-पुथल आए, मार्केट ऊपर भी गई, नीचे भी गई, फिर ऊपर गई, तो इन सब चीज़ों से हम आज बच गए। वो कैसे हमने किया वो मैं आपको बताऊँगा, आ, लेकिन उससे पहले मैं आपको अपना पी एन एल स्टेटमेंट दिखा देता हूँ कि हमने एक्चुअली कितना प्रॉफिट किया है दिसंबर में और नवंबर में, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको 1 दिसंबर से सिलेक्ट करता हूँ और एफ एन ओ गेनर्स में, तो यहाँ पे आप देखिए दिसंबर मंथ मैंने आपको पहले भी बताया है कि दिसंबर मंथ हमारे लिए बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं रहा है और यहाँ पे हमें प्रॉफिट भी हुए हैं और लॉस भी हुए हैं। उसके पीछे वजह ये भी रही है, कुछ तो सिस्टम की प्रॉब्लम थी, ठीक है, और कुछ गलतियाँ भी थी, ठीक है। तो दोनों मिला के हम देखेंगे दिसंबर मंथ में हमें न्यूट्रल रहे हैं, हम ना तो प्रॉफिट बना पाए हैं ना ही हमारा लॉस हुआ है, ठीक है। अब उससे पहले मंथ में हम चलते हैं तो नवंबर से मैं एक बार ले लेता हूँ डाटा। तो नवंबर से अब तक का डाटा हम ले लेते हैं तो नवंबर में हमने अच्छा प्रॉफिट बनाया था और नेट रियलाइज्ड रियलाइज पीएनएल हमारा one point five five eight L है, इसमें से कुछ ब्रोकरेज कट गई हैं और यहाँ पे नेट रियलाइज पीएनएल हमारा आया है वन पॉइंट फोर सिक्स का, तो लगभग डेढ़ लाख के आसपास हमने नवंबर, एक नवंबर से हम डाटा लेते हैं तो डेढ़ लाख के आसपास हम अभी प्रॉफिट में हैं, ठीक है। और, और 26 तारीख से अगर हम ले लेते हैं, 26 तारीख से एक्चुअली हमने ये इंट्राडे वाली स्ट्रेटेजी जो हम यूज़ कर रहे हैं इसको हमने यूज़ करना स्टार्ट किया था, तो 26 तारीख से अगर हम डाटा लेते हैं तो यहाँ पे हमारा वन पॉइंट एट सिक्स और नेट रियलाइज्ड है वन पॉइंट सेवन थ्री। तो हमारी जो ओवरऑल परसेंटेज है कि हम five to six percent per month बनाने का हमारा जो टारगेट है वो यहाँ पे अचीव हो रहा है। आ, आ, उसके बावजूद भी मतलब हमारी इतनी गलती हुई है उसके बावजूद भी हमारा जो है फाइव परसेंट का टारगेट अचीव हो रहा है, मीट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो हमारा पिछले मंथ का जो भी प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट वो मैंने आपको दे दिया है। अगर आप इसका लिंक चाहते हैं तो वेरीफाइड पीएनएल लिंक जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। वहाँ पे आपको लास्ट थर्टी डेज़ का आपको मिल जाएगा, ठीक है। और आज आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताने वाला हूँ, वो आप ध्यान रखना कि हमें एक्चुअली क्या है, सबको सब कुछ पता है, ऑप्शन बाइंग भी पता है, option selling भी पता है, स्टेंगल स्टेटस सब कुछ पता है, लेकिन प्रॉफिट नहीं बन रहा है। बहुत सारे लोगों का मेरे पास फ़ोन आ रहा है जैसे हमें सब कुछ पता है लेकिन प्रॉफिट नहीं बन रहा है, उसके पीछे क्या साइकोलॉजी। तो सबसे सबसे बड़ी बात यह है, मैं आपको बताता हूँ, लेकिन दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों को हमारा कंटेंट अच्छा लग रहा है और आपको लग रहा है कि हमारा काम अच्छा है और आपको कुछ लर्निंग, कुछ सीखने को मिल रहा है, तो दोस्तों कई सारे दिनों से मैंने वीडियो को लाइक का टारगेट रखा है वन थाउजेंड लाइक्स का, बट ये कंप्लीट नहीं हो रहा है। तो मेरी आशा है या मेरी होप आप कह सकते हैं कि इस वीडियो में वन थाउजेंड लाइक्स का टारगेट आप लोग जरूर कंप्लीट करिएगा, क्योंकि आप लोग लाइक करते हो तो हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। क्योंकि आज मैं आपको बहुत अच्छी लर्निंग भी देने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से, ठीक है, कि आपको ऑप्शन बाइंग करना चाहिए या option selling करना चाहिए और दोनों में डिफरेंस क्या है वो मैं आपको बताऊंगा।
और जो लोग अभी नए हैं, जिन्होंने अभी हमारा Telegram Channel नहीं ज्वाइन किया है, तो आप ज्वाइन कर लीजिए। The way of growth नाम से हमारा Telegram Channel है और यहाँ पे मैं आपको कई सारी अपडेट जो होती है मेरी ट्रेड से रिलेटेड वो मैं आपको देता रहता हूँ। और देखिए जो जो लोग एफ एन ओ गेनर्स ज्वाइन करना चाहते हैं उनको पता है, नहीं पता तो मैं बता दूं कि जो भी मैं ट्रेड अपने अकाउंट में लेता हूं वो मैं यहाँ पे अपडेट करता हूँ, ठीक है, कि हमें कब एंट्री है, क्या हमारे एसएल रहेंगे, ठीक, everything with in the seconds जैसे मैं अपने अकाउंट में डालता हूँ वैसे ही आपको यहाँ पे अपडेट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये सब मैंने कर दिया है और यहाँ, यहाँ पे अभी लगभग 126 लोग हैं जो इसका बेनिफिट उठा रहे हैं, फ़ायदा उठा रहे हैं। तो अगर आप लोग भी ज्वाइन करना चाहो तो आप ज्वाइन कर सकते हो, मुझे डायरेक्टली मैसेज या व्हाट्सअप कर सकते हो। और जो लोग चाहते हैं कि नहीं अभी मुझे ट्रायल चाहिए और मुझे अभी थोड़ा-सा एक मंथ का टाइम मिल जाए या कुछ मिल जाए, तो इस तरीके का अगर आपके मन में डाउट है तो पहले हम देख लें कि कैसे क्या हो रहा है, तो आप यहाँ पे यूट्यूब पे जाएंगे, यहाँ पे ज्वाइन बटन क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको 3 लेवल्स मिल जाएंगे। तो पहले लेवल्स में तो आपको ये बैजेस वगैरह मिल जाते हैं और इसके अलावा आपको कुछ नहीं मिलेगा इसमें। और दूसरे में आपको ग्रोथ गेनर्स ग्रुप जो हमारा है उसका आपको मेंबरशिप मिल जाती है, इसी में मैंने लिंक दे रखा है तो आप डायरेक्टली वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी fees three ninety nine rupees per month है, तो मंथली के हिसाब से आप यहाँ ज्वाइन कर सकते हैं। ग्रोथ गेनर्स में आपको क्या मिलेगा आपको पता ही है कि यहाँ पे जो भी मैं इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड डिसीजन लेता हूँ वो मैं यहाँ पे अपडेट कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद में एफ एन ओ गेनर्स, इसमें क्या है, जो भी मैं ट्रेडिंग करता हूँ, ट्रेडिंग से रिलेटेड जो भी मैं अपनी पोजीशन बनाता हूँ उसको मैं यहाँ पे अपडेट कर देता हूँ। इसका five ninety nine rupees per month है, ठीक है। लेकिन इसके अलावा अगर आप ये वाला ग्रुप ज्वाइन करते हो एफ एन ओ गेनर्स वाले में, तो ये आपके पिछले बेनिफिट्स जो हैं वो तो आपको ऑटोमेटिकली मिलते ही हैं, और इसमें आपको 8 वीडियोस का, एफ एन ओ गेनर्स में 8 वीडियोस का भी एक्सेस मिल जाता है, जहाँ पे आपको option selling को मैंने बेसिक से लेकर एडवांस तक मैंने सिखाने की कोशिश की है, प्रयास किया है। तो आप वो 8 वीडियोस देख सकते हैं जो लगभग एक डेढ़ घंटे की एक वीडियो है, तो वो भी आपको यहाँ से मिल जाएगा एफ एन ओ गेनर्स अगर आप ज्वाइन करते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम आगे चलते हैं और <clears throat> अब मैं आपको बताता हूँ कि सबसे बड़ी बात क्या है कि हमने अपनी पोजीशन को इतनी आसानी से, इतनी आराम से कैसे एग्जिट कर दिया, वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए हमने जो ट्रेड डाली थी वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ टेलीग्राम ग्रुप में। ये देखिए ट्रेड जो मैंने डाली थी एफ एन ओ गेनर्स में मैं जाता हूँ। आज मैं ओपन चैनल पे मैंने इसको अपडेट नहीं किया था, अपने प्रीमियम चैनल पे ही अपडेट किया था। और यहाँ पे आप देखिए ये लगभग हमने ये जो ट्रेड डाली थी 3 जनवरी नौ बज के सत्ताईस मिनट पर हमने ट्रेड डाल दी थी, ठीक है। ये हमारी पोजीशन थी। उसके बाद में हमारे एसएल हमने यहाँ पे अपडेट कर दिए थे, उसके बाद में हम एग्जिट हो गए, ठीक है। तो अब आप देखिए कि 9 बजे, साढ़े नौ बजे हमने ट्रेड डाली और लगभग 11 बजे हम एग्जिट हो गए। तो आप ये चीज़ समझने की कोशिश करना कि हमने देखो 9 बजे यहाँ पे ट्रेड डाली और उसके बाद में 11 बजे तक हमें जितनी टाइम वैल्यू मिलनी चाहिए थी, जो टोटल टाइम वैल्यू इसमें 140 थी और हमारा टारगेट था कि हम 100 रुपीज़ लेके इससे हम निकल जाएंगे, मतलब 100 रुपीज़ मतलब 100 पॉइंट्स बैंक निफ्टी के हम लेके निकल जाएंगे। तो आप देखना 11 बजे के आसपास जो मैंने ट्रेड एग्जिट की है उसके पीछे रीज़न एक ये था कि देखिए, एक सेकंड मैं इस चार्ट को थोड़ा सा ऊपर करता हूँ, थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे तो आपको भी थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि एक्चुअली क्या है, साइकोलॉजी क्या है, ठीक है। अब पता तो सब सबको सब कुछ है, लेकिन पैसा नहीं बन रहा है। आ-, आपको सेबी का डाटा भी दिख रहा है कि भाई 90% लोग लूज ही कर रहे हैं, मतलब 5 टू 10% ही लोग पैसा कमा रहे हैं। तो मैं आपको, मैं क्या करता हूँ वो मैं आपको बताता हूँ, बाकी लोग क्या करते हैं मुझे नहीं पता।
ठीक है, तो जो मैं करता हूँ वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैंने ट्रेड एंट्री की, उसके बाद में आप देखिए इस तरीके से ये बॉटम बना के मार्केट ऊपर गई, फिर थोड़ा सा करेक्ट हुई और फिर यहाँ से निकलने की कोशिश की। तो जब यहाँ से इसने इसको ब्रेकआउट किया तो इसका मतलब ये है कि अब मार्केट में या तो ये साइडवेज रहेगी या मार्केट ऊपर की तरफ निकल जाएगी, ठीक है। तो उसके बाद में ये थोड़ा सा कंसोलिडेट हुआ और यहाँ पे जब इसने दोबारा से इसको ऊपर की तरफ ब्रेक किया, ये जो पिछले लो हाइज थे उनको ब्रेक करके ऊपर गया, तो मुझे अब लग रहा था कि इसमें अब यहाँ पे स्ट्रेंथ हमें देखने को मिल रही है। अगर साइडवेज जाती तो थोड़ा सा जिग-जैग मूव करते, करते हुए साइडवेज रहती, थोड़ा नीचे भी आती थोड़ा ऊपर भी जाती, लेकिन जो ये बड़ी-बड़ी कैंडल्स बनी है ना, तो ये एक संकेत बन गई थी कि हाँ मार्केट में अब एक तरफा रैली आ सकती है। तो मैंने सोचा कि देखो सबसे बड़ी बात है जो आपका प्रॉफिट आपकी जेब में है वही आपका प्रॉफिट है। आगे हम यहाँ पे कुछ भी एनालिसिस करते हैं, हाँ ऐसा लग रहा था वैसा लग रहा था, तो आगे क्या होगा किसी को भी नहीं पता है। कोई अगर बहुत बड़ा विद्वान बनता हो कि आगे क्या होगा मैं आपको बताता हूँ तो वो गलत है। मैंने अपना देखा कि मैं यहाँ पे जब खड़ा हुआ था ग्यारह बजे, ग्यारह, दस बज के पचपन मिनट पे, मैंने देखा कि अब इसमें कैंडल्स जो है बड़ी-बड़ी बनना स्टार्ट हो गई हैं और छोटी कैंडल्स का मतलब यही होता है कि छोटी कैंडल जब बनेगी तो फिर उसके बाद में एक बड़ा ब्रेकआउट आ सकता है। तो मैंने यहाँ पे मुझे 41 या 44 के समथिंग मुझे प्रॉफिट हो रहा था, तो मैंने कहा यहाँ पे मैं बुक करूँ और लगभग 10 पॉइंट हमें टारगेट था, हमारा टारगेट मतलब 10 पॉइंट बुक करने का, और 80 पॉइंट मुझे 11 बजे तक मिल गए थे। तो मैंने कहा कि 20 पॉइंट मैं एक्स्ट्रा लेने के लिए मैं अपने 80 पॉइंट्स को क्यों दांव पे लगाऊं। मैंने 80 पॉइंट मुझे मिल रहे तो मैंने यहीं पे बुक किया, ये सब सिचुएशन देखते हुए। और, और मैं पता कि 11 बजे मैं फ्री हो गया, मुझे पता है कि ठीक है अस्सी पॉइंट मुझे मैंने मिल गए, 20 पॉइंट मैंने छोड़ दिए, लेकिन उसके बाद पूरे दिन का एक तो रिस्क वो जो था वो खत्म हो गया, ठीक है, अब कुछ भी हो मार्केट मुझे नहीं फर्क पड़ता, ठीक है। उसके बाद में आप देखो मार्केट में एक तरफा ऊपर की तरफ गई, हालांकि मैं वॉच कर रहा था कि अब क्या हो रहा है मार्केट में, तो हमारा जो कॉल का एसएल था यहाँ पे काटा उसने, हालांकि पुट काफ़ी नीचे आ गई थी इस पॉइंट पे, लेकिन जब आपने पोजीशन होल्ड की हुई है तो यहाँ पे जो 41, 41 का हमने प्रॉफिट बुक किया है वो यहाँ पे हमारा कम हो गया, लगभग 30 के नीचे आ जाता अगर यहाँ पे होता, ठीक है। उसके बाद में जब ये करेक्शन हुआ, एक एसएल हमारा काट दिया, जब ये नीचे करेक्शन हुआ मार्केट नीचे की तरफ आई, तो इस समय पे आप देखिए जो हमारा पुट का एसएल था वो हिट होने की कगार पे पहुंच गया था, ठीक है। ऑप्शन के प्राइस में बहुत ज़्यादा, आप देखना मैं आपको चार्ट दिखाता हूँ, ये देखिए पुट का जो प्राइस था, हालांकि जब मार्केट ऊपर गई थी तो पुट तो हमारी यहाँ पे आ गई थी 40 रुपए के आसपास, उसके बाद में जब मार्केट नीचे गिरी दोबारा से तब ये देखो 170 का इसने हाई बनाया था और लगभग हमारा 200, 205 के आसपास, या नहीं सॉरी 240 के आसपास हमारा कॉस्ट टू कॉस्ट हो जाता, 235-40 के आसपास। तो थोड़ा सा पॉइंट और ऊपर निकलता तो हमारे दोनों एसएल जाते और यहाँ पे लगभग हमें पचास पचपन हज़-, पचपन हज़ार का लॉस हो जाता। तो हालांकि जब ऊपर जा रहा था तो अगर मेरी पोजीशन होती तो धक-धक तो होता वहाँ पे भी, ठीक है, तो उस धक-धक से हम बच गए। हालांकि उसके बाद में ये <laughs> नीचे आ गया, जीरो हो गया, क्योंकि मार्केट जो है सैंतालीस हज़ार सात सौ के ऊपर ही क्लोज हुई है, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि साइकोलॉजी ये है, अगर ये ऊपर थोड़ा सा और, और नीचे अगर ये आ जाता है, यहाँ पे पुट ये कॉल नीचे आ जाती है तो पुट में हमारा जो कॉस्ट टू कॉस्ट एसएल था वो एसएल हिट हो जाता, तो हम दोनों एसएल दे देते और फिर हमें लॉस हो जाता। तो इस सब चीज़ों से, सिचुएशन से बचने के लिए जब हमें 80 पॉइंट मिल रहे हैं तो 20 पॉइंट के लिए इतना ज़्यादा दिमाग क्यों खराब करना है, हमें अपने प्रॉफिट को लेकर घर जाना चाहिए। और वही मैंने कहा करा और 11 बजे हम प्रॉफिट लेके निकल गए। अगर हम इस पोजीशन को होल्ड करते तो यहाँ पे जब मार्केट नीचे गिर रही थी तो वहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाती कि यार अब लगता है दोस्त दोनों एसएल हमारे लेके जा, जाएगा आज।
ठीक है, तो इस तरीके से अगर आप काम करेंगे, देखिए क्या सबसे बड़ी बात है कि option selling में एक आपका बहुत ही बड़ा एडवांटेज ये है, अगर आप ऑप्शन बाइंग और option selling को कंपेयर करो, देखो ऑप्शन बाइंग में क्या होता है, जैसे मान लीजिए आपके पास में 1 लाख रुपया है, तो आप क्या करोगे ऑप्शन बाइंग में पूरे 1 लाख का, पहले ठीक है स्टार्टिंग आप दस लाख, दस हज़ार से करोगे, दस हज़ार का ऑप्शन बाई करोगे, फिर धीरे धीरे थोड़ा बहुत प्रॉफिट हो जाएगा, फिर कहोगे यार नहीं यार मैं तो 20,000 से करता हूँ, फिर नहीं यार नहीं यार मैं तो 50,000 से करता हूँ, थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट ले लोगे। उसके बाद में एक दिन ऐसा आएगा कि आपको लॉस लग रहा होगा और आपके पास में कैपिटल है, तो आप क्या करोगे कि लॉस लग रहा है, नीचे जा रहा है, average down average down average down करने के चक्कर में, क्योंकि आपको पता है वो प्रीमियम तो जीरो होना ही होना है, आप एक दिन में 1 लाख रुपए का ऑप्शन बाइंग ऑप्शन बाइंग कर डालोगे और बाद में वो लास्ट में जीरो हो जाएगा, तो आपका पूरा 1 लाख रुपए वो चला गया, जीरो हो गया। ठीक है, ये सबसे बड़ी डिसएडवांटेज है कि आपका इसमें मनी मैनेजमेंट तो होता ही नहीं है। लेकिन अगर आप option selling करते हो तो वहाँ पे दो बेनिफिट आपको मिल जाते हैं। पहला बेनिफिट ये कि जो भी थीटा डिके होगा, जो भी टाइम डिके होगा, वो आपके फेवर में काम करेगा। अगर मार्केट थोड़ी बहुत भी साइडवेज हो गई तो आपके फेवर में काम करेंगे, दोनों दोनों लेग आपकी प्रॉफिट देंगी। दूसरी चीज़, option selling अगर आप कर रहे हो तो आपको option selling में ऑटोमेटिकली आपका मनी मैनेजमेंट हो जाता है। कैसे हो जाता है? अगर आपके पास में एक डेढ़ लाख रुपए है तो आप एक लॉट से ही तो सेल कर पाओगे, एक लॉट ही तो सेल कर पाओगे, एक पेयर ही तो सेल कर पाओगे। अब आप चाह के भी आप डबल ट्रिपल क्वांटिटी नहीं कर पाओगे। तो ये एक प्लस पॉइंट है option selling में। दो एडवांटेज आपके ऑटोमेटिकली हो जाते हैं, एक तो टाइम डिके आपके फेवर में हो जाता है, दूसरा दूसरा जो है आपका आ, क्या नाम है, मनी मैनेजमेंट आपका ये, ये भी फेवर में हो जाता है। तो मेरा तो मानना ये है कि दोस्तों ऑप्शन बाइंग में भी आप पैसा बना सकते हो, ऐसा नहीं है मैं कह रहा हूँ ऑप्शन बाइंग पैसा नहीं बनता, लेकिन वहाँ पे आप मनी मैनेजमेंट फॉलो नहीं करते, वहाँ पे ह्यूमन साइकोलॉजी अपना दिमाग लगा देते हो। अगर आप दस हज़ार से कर रहे हो तो दस हज़ार से ही बाइंग करो ना, फिर आप पचास हज़ार या एक लाख क्यों लगाते हो ऑप्शन बाइंग में, ठीक है। लेकिन आप लगा दोगे, एक दिन ऐसा जरूर आएगा जब आप लगा दोगे। लेकिन option selling में अगर आप हो तो आप वो चीज़ नहीं कर पाओगे जो आप ऑप्शन बाइंग में कर रहे थे, ठीक है। तो मेरा कहना यही है कि मैं थोड़ा सा आपको ये समझाना, क्योंकि लोगों को फ़ोन मेरे पास जो आ रहे हैं मैक्सिमम सबकी प्रॉब्लम यही है कि सर मैंने ऑप्शन बाइंग में इतना लॉस कर दिया, ऑप्शन बाइंग में इतना लॉस कर दिया, ऑप्शन बाइंग में इतना लॉस कर दिया, ठीक है। तो मैं उनको ये समझाना चाह रहा था कि देखो ऑप्शन बाइंग में आप मनी मैनेजमेंट करो या मनी मैनेजमेंट से आप काम करोगे तो ऑप्शन बाइंग में भी बना लोगे पैसे, लेकिन आप वहाँ पे नहीं कर पाओगे। तो इसीलिए अगर आप option selling करते हो तो ऑटोमेटिकली आप उस चीज़ के, वो चीज़ें आपके फेवर में काम करने लगती हैं। बस इतना मेरा उनसे कहना है। अब ऐसा नहीं है दोस्तों, ये मत आप पॉइंट नोट कर लेना कि option selling में आपको प्रॉफिट ही होगा, option selling में भी लॉस होता है, ऐसा नहीं है। लेकिन वहाँ पे आपको जो रूल है ना, रूल को बिल्कुल स्ट्रिक्टली आपको फॉलो करना है, नहीं तो option selling में तो आपका अनलिमिटेड है, ऊपर लॉस इतना बढ़ जाएगा कि आप उसको झेल नहीं पाओगे। तो वो चीज़ ध्यान रखना है कि रूल पे स्ट्रिक्ट रहना है, बाकी जो चीज़ें हैं ऑटोमेटिकली आपके फेवर में काम करने लगेंगी, तो वो चीज़ है। तो ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में मैं यही आपको समझाना चाह रहा था कि आप साइकोलॉजी क्या है, एक्चुअली साइकोलॉजी पे काम कीजिए और क्या नाम है, रूल जो है आप उनको तरीके से फॉलो कीजिए, तभी आप जो है पैसा बना पाएंगे, चाहे आप किसी भी सेगमेंट में हो, ठीक है। अगर आपसे रूल फॉलो नहीं हो रहे हैं तो आप थोड़ा सा option selling की तरफ शिफ्ट हो जाओगे तो वो चीज़ें आपके फेवर में धीरे धीरे होने लगेंगी। लेकिन रूल्स को जरूर फॉलो करना है। रूल्स अगर नहीं फॉलो करोगे तो देखो दिसंबर मंथ में हमें प्रॉफिट नहीं हुआ है, वहाँ पे थोड़ी गलती भी हुई है, थोड़ा सिस्टम का भी प्रॉब्लम था, लेकिन थोड़ी हमने गलती भी की है, ठीक है। इतने साल काम करने के बाद में भी आज भी गलती हो जाती है, क्योंकि ह्यूमन साइकोलॉजी है, मेरी भी साइकोलॉजी वही है जो आपकी है।
ठीक है। लेकिन मैं जिस सेगमेंट में काम कर रहा हूँ वो सेगमेंट मेरे लिए काम कर देता है, इस वजह से हम बच जाते हैं, ठीक है। इसी वजह से हमारा देखो मैक्सिमम टाइम में प्रॉफिट निकलता है। नवंबर में हमने अच्छा प्रॉफिट बनाया, लेकिन दिसंबर में थोड़ा सिस्टम की प्रॉब्लम हो गई। देखिए दोस्तों क्या होता है ना, सबसे बड़ी बात यह है कि जिस दिन आप प्रॉफिट में निकले होते हो ना, उस दिन आपका मूड अच्छा होता है, जिस दिन आपका लॉस होता है उस दिन आपका मूड खराब हो जाता है। तो उसकी वजह से अगले दिन भी आप पैनिक में ही काम करते हो, रिवेंज ट्रेडिंग करते हो, तो वहाँ पे आप थोड़ी बहुत गलतियाँ कर देते हो। तो मेरा यही मकसद रहता है कि कोशिश यही रहती है कि भाई कितना भी हो थोड़ा प्रॉफिट कम हो, लेकिन यार प्रॉफिट में निकलो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। तो यही मेरा आपको समझाना है, यही आप अगर समझ जाओगे मेरे मैं जो क्या कहना चाह रहा हूँ उसको आपने समझ लिया तो आप भी प्रॉफिट करना स्टार्ट कर दोगे। बाकी मेरी तरफ से कोई भी हेल्प हो तो आपको टेलीग्राम पे मैंने अपना व्हाट्सएप मैसेज भी डाला हुआ है, तो आप मुझे कॉल कर सकते हो। अगर आप एफ एन ओ गेनर्स में ज्वाइन होना चाहते हो तो यहाँ पे भी आपको मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो, मैं आपको ज्वाइन करा दूंगा। बाकी आपको कोई हेल्प है वो हेल्प आप मुझसे फ़ोन करो या कमेंट बॉक्स में टाइप करो, मैं आपको पूरा जवाब जो भी मेरी समझ है उसके हिसाब से मैं आपको जवाब देने की कोशिश करूँगा, क्योंकि मार्केट में नौ द-, आठ नौ साल तो हमें भी हो गए हैं, ठीक है, काम करते हुए, तो इतना तो समझ में आ गया कि साइकोलॉजी कैसे काम कर रही है, ठीक है। बाकी ग्रोथ गेनर्स मैंने आपको बता ही दिया है, एफ एन ओ गेनर्स में आपको बता ही दिया है। और एक बात मैं आपको और क्लियर कर दूं कि यहाँ पे मैं कोई भी रिकमेंडेशन तो आपको देता नहीं हूँ, जो भी मैं अपना करता हूँ वो मैं आपके साथ में शेयर करता हूँ। This is totally your responsibility कि भाई आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। मैं तो सिर्फ आपको अपनी चीज़ें शेयर कर रहा हूँ। तो ये मत मेरे को कहो कि भाई मैं किसी को कोई कॉल दे रहा हूँ, ना ही मैं किसी को कोई एडवाइस कर रहा हूँ, ठीक है। मैं भी एक आप ही की तरह एक इंडिविजुअल ट्रेडर हूँ, जो आप करते हो वो मैं भी करता हूँ, मुझे भी लॉस लगते हैं, आप कभी प्रॉफिट भी होता है, हो जाता है, बस यही है, वही मैं आपके साथ में शेयर करता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक का टारगेट जो है <laughs> इसको ज़रूर कंप्लीट करवाना, और अच्छा लगेगा अगर ये टारगेट कंप्लीट होता है तो। बाकी तो प्रभु की मर्जी, जो भी होगा, जो वो करेंगे वही होगा। <laughs> ठीक है, चलो okay, bye bye, thank you very much.